नमस्ते दोस्तों। दोस्तों मैं एक नर्स हूँ, क्लिनिकल नर्स हूँ और मुझे ड्यूटी करते हुए चार महीने हो गए हैं और उसमें मुझे कुछ ऐसे एक्सपीरियंस हुए हैं जो मैं आज आपको शेयर करना चाहता हूँ। तो दोस्तों मतलब अगर आप भी एक नर्स हैं तो आप मेरी दिक्कत को एकदम अपने आप से जोड़ पाएंगे, अपने आप से समझ पाएंगे कि असल में आ, हम लोग कैसे रहते हैं। तो जैसे हम लोग हॉस्पिटल में देखते हैं जब मरीज़ आते हैं और मरीज़ के साथ Attendar भी आते हैं, तो किस किस तरह के Attendar होते हैं जो हम लोग को झेलना पड़ता है। जैसे कि हम लोग को नर्सिंग में कम्युनिकेशन चैप्टर पढ़ाया जाता है ताकि हम लोगों से कम्युनिकेट पर कर पाएँ और उनको संभाल पाएँ। तो कई बार ऐसा होता है कि जब वो पढ़ाया हुआ कम्युनिकेशन भी हम लोग के लिए कम पड़ जाता है उन Attendar को संभालने के लिए। तो फ्रेंड्स कैसे कैसे Attendar आते हैं वो हम देखते हैं। फ्रेंड्स जैसे हॉस्पिटल होता है तो वो तीन चीज़ों में बटा होता है, तीन पार्ट में बटा होता है। ये होता है जनरल वार्ड और होता है प्राइवेट वार्ड और होता है डिलक्स रूम। बाकी आईसीयू आईसीयू तो अलग चीज़ है, लेकिन ये जो रूम होते हैं अलग अलग, इसमें उसी तरह के पेशेंट होते हैं। जैसे डिलक्स में पेशेंट होते हैं तो डिलक्स में जो पेशेंट होते हैं वो होते हैं राजा टाइप के, मतलब उनके पास इतना पैसा है, इतना पैसा है कि जब वो जैसे वो भर्ती होते ही ये सोचते हैं कि वो जो पैसा देते हैं ना, तो सोचते हैं हम पैसा दे रहे हैं ये ट्रामाडोल है या फिर ये डायनापार है कि हम पैसा दे दिए अब पेशेंट को दर्द नहीं होगा। अब जो मरीज भर्ती किए हैं उसको तनिक सा दर्द नहीं होगा, काहे कि अब हम पैसा दे दिए हैं, ये ट्रामाडोल और डायनापार उसको हम दे दिए, अब दर्द होगा ही नहीं। अब आप सुई भी अगर कोचे मरीज को या इंट्रा इंट्रा भी लगा रहे हैं और अगर ब्लड आ गया तो फिर इनका सवाल शुरू हो जाता है कि अरे भैया ब्लड कैसे आया, अरे भैया कहाँ से ब्लड आया, अरे भैया ये दर्द क्यों हो रहा है, भैया इंट्रा लगाने में दर्द क्यों हो रहा है। अरे भाई इंट्रा लगाएंगे तो ब्लड नहीं आएगा तो क्या यूरिन आएगा? इंट्रा लगाएंगे दर्द नहीं होगा तो क्या मतलब आप क्या चाह रहे हैं कि न्यूरॉन्स ब्लॉक हो जाए? आप पैसा दिए तो न्यूरॉन्स ब्लॉक हो जाए? ऐसा तो नहीं होता है फ्रेंड्स। अगर आप इंट्रा लगा रहे हैं, अब पहली बार में इंट्रा नहीं लगा, तब तो आपका अपने पे ही सस्पेंस होने लगता है, अरे अब क्या होगा, अब क्या होगा। उसके बाद ये आपको ऐसे देखते हैं, अब जैसे आपको ऐसा लगने लगेगा अरे भैया पहली बार में नहीं लगा, ओहो ओहो, आप डर रहे हैं, आप पूरा डर रहे हैं। और उसके बाद से फिर इनका सवाल शुरू हो जाता है, अरे भैया किसी और को बुला लीजिए, हो सकता है आपको ना आता हो, नए नए हैं क्या, लगता है आप नए हैं इसलिए आप पहली बार में नहीं लगा पाए। फिर आते हैं दोस्तों प्राइवेट वार्ड वाले, ये थोड़े पढ़े लिखे होते हैं, पढ़े लिखे तो डिलक्स वाले भी होते हैं, लेकिन उनको इस इन बाकी चीज़ों से मतलब नहीं होता। वो बस चाहते हैं हमारा मरीज़ एकदम ठीक हो जाए, उसको दर्द और कुछ ना हो, बस ठीक हो जाए, पैसा दे देते हैं। लेकिन आते हैं फिर प्राइवेट वार्ड वाले, तो प्राइवेट वार्ड वाले थोड़े पढ़े लिखे होते हैं और उनको ये दिखाना भी होता है कि हाँ हम पढ़े लिखे हैं, हमको जो आप कर रहे हैं वो हमको पता है। तो पहले जब आप उनको दवा लगाने जाएंगे ना तो आपसे सब पूछेंगे, अरे भैया ये कौन सी दवा है, अरे वो आपको ध्यान से देखते हैं कि आप कौन सी दवा कैसे लगा रहे हैं, कितने एम एल में डिज़ोल्व कर रहे हैं।
और फिर अगर आप दोबारा गए और किसी दवा को दूसरे टाइम पे लगा दिए या दस एम एल में डिज़ोल्व करना था, आप आठ एम एल में डिज़ोल्व करने लगे, तो अब वो आपको मास्टर बन जाएंगे। अरे भैया ये तो दस एम एल में डिज़ोल्व होता है, कहीं कहीं मरीज़ को दिक्कत ना हो जाए। अरे आप डी एन एस लगा दिए, एक बार आधा डी एन एस लगा के आधा भैया भैया है डी एन एस पूरा चढ़ा दीजिए, शक्ति नहीं जाएगा मरीज़ के अंदर, पूरा जानकारी ले लेते हैं। अब आप उसके बाद वो मास्टर बन जाएंगे, अब आपको ज्ञान देंगे। अगर आप सिरिंज लगा रहे हैं, उसमें थोड़ा सा बबल है ना, थोड़ा सा एयर हो जाता है, भैया भैया वो बबल निकाल लीजिए, भले वो बबल पूरा दवा ख़त्म हो जाए लेकिन बबल ना निकल पाए, लेकिन वो भैया बबल निकाल लीजिए नहीं तो मरीज़ का तबीयत ख़राब हो जाएगा। इतना ज्ञानी बन जाते हैं वो। फिर आते हैं बेचारे जनरल वार्ड वाले, ये थोड़े गरीब होते हैं। गरीब मतलब पैसा कम होता है। जो डिलक्स वाले होते हैं और जो जनरल वार्ड वाले होते हैं, इन दोनों में एक ही फ़र्क होता है बस कि ये चाहते हैं कि किसी तरीके से मेरा मरीज़ ठीक हो जाए, अब आप कुछ भी करिए, हाँ बस दर्द ना हो। तो जन जो जनरल वार्ड वाले होते हैं वो आपको डॉक्टर नर्स को भी डॉक्टर समझ लेंगे। अरे डॉक्टर साहब, ये आपको परमात्मा समझ लेंगे कि मतलब आप छू दीजिए मरीज़ ठीक हो जाए। अब अरे भैया दर्द होता क्या करी, दर्द होता क्या करी, अरे अरे ऑपरेशन करवाई है तो दर्द तो होगा ही, सुई कोचाया है तो दर्द हो नहीं होगा तो क्या होगा। हॉस्पिटल में आई हैं, अस्पताल में आई हैं, अब आप सोच रही हैं कि अ, उसको सुई कोचा जाए लेकिन ब्लड ना निकले, ब्लड की जगह पानी निकले, पानी, नहीं तो ब्लड अब बर्बाद हो जाएगा। आप ये ये जनरल वार्ड वाले ऐसा सोचने लगते हैं। तो फ्रेंड्स ये था छोटा सा एक्सपीरियंस जो हम आपको शेयर किए हैं। अगर ये अच्छा लगे तो आप इसको शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि इस तरह का हम और वीडियो बनाएं। Thank you friends.